Dear students, आज हम बात करेंगे कि इम्प्लाइड एंड एक्सप्रेस वारंटीज या कंडीशंस क्या होती हैं और उसके डॉक्ट्राइन्स भी बताएं, यानी उसके क्या हैं, प्रिंसिपल्स क्या हैं। तो कंडीशन क्या होती है? Is a stipulation requirement essential to the main purpose of the contract. यानी यार किसी चीज पे भी जब हम कोई रिक्वायरमेंट लगा लेते हैं तो उसको हम कंडीशन कहते हैं। एक contract to deliver 100 pack fans to B, but B A delivers, A ने 100 पैक फैंस जो थे, पाक फैन जो थे, सॉरी पैक नहीं, ठीक है, वो देने थे, तो उसने क्लाइमेक्स फैन जो है वो यानी और कंपनी दे दी, तो उसने कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर दिया, जो कंडीशन थी उसको फुलफिल नहीं किया। यार जो बात उसने कही थी वही देनी चाहिए ना, अब ये तो गलत बात है। वारंटी क्या होती है? ये होता है स्टिपुलेशन रिक्वायरमेंट और ये होती है stipulation collateral to the main purpose of the contract. यानी जो आप क्या देते हैं, सिक्योरिटी देते हैं, श्योरिटी देते हैं, कोई मसला बना तो हम जिम्मेदार हैं। A promise to deliver 100 washing machines, A delivers them at home, it is the breach of the contract. अच्छा, 100 washing machine at the showroom, उन्होंने वो कहाँ कर दी, उसके घर डिलीवर कर दी, तो ये it is a breach of warranty. B can claim the damages. तो बी उसे कहेगा यार आपने तो मुझे शोरूम पे कहे थे, आपने घर क्यों दी, ठीक हो गया। तो ये क्या है, जब आप क्या देते हैं कोलेटरल, यानी किसी चीज की कोई गारंटी देते हैं कि ये टूट गई हम जिम्मेदार, आप कहते हैं जी आपके उस पे पहुंच जाएगी, वॉश शोरूम पे पहुंच जाएगी, तो शोरूम पे अगर नहीं पहुंची तो वो फिर यार आप घर दे रहे हो तो ये भी गलत कर रहे हो ना। एक्सप्रेस जो होती हैं, जो जिनको हम which are included in the contract, जो कॉन्ट्रैक्ट के अंदर हमने लिखी हुई होती हैं, जो नहीं इंक्लूडेड होती वो इम्प्लॉयड होती हैं। अच्छा जी, next, implied conditions. Following are the condition which are presumed by the law. Sale by description. Law कहता है कि जनाब जो आपने ऊपर वो गत्ता लगाया हुआ है उसके ऊपर जितनी चीजें लिखी हुई हैं, यार जो पैक होता है, वेल जो पैक जिसके अंदर चीजें पैक होती हैं, in the contract of sale of goods by description it is an implied condition that goods should be concerned correspond with the description, यानी वो जो ऊपर पैक है उसके मुताबिक चीजें होनी चाहिए। An advertisement for the sale of the Corolla, Corolla की वो जो चीजें बता रहा है कि जनाब वो उसमें इतने गियर्स होंगे, उसमें ये सीट बेल्ट यहाँ होगा, उसके अंदर जो है वो सेफ्टी बैग्स होंगे, तो हर चीज होनी चाहिए ना। सेल बाय the sample, तो in case of sale by the sample goods should be supplied according to the agreed sample. आपने जो चीज दिखाई है वही चीज देनी है। जैसे हम गंदम लेने जाते हैं, गंदम पूरी तो नहीं चेक करते, वो हमें सैंपल दिखाते हैं, हम ले लेते हैं। तो ये क्या होता है, in the following are the implied condition. ये चीजें जो है ये लिखी भी नहीं होनी चाहिए, ये इम्प्लाइड होनी चाहिए। The bulk should correspond with the sample, यार सैंपल जैसे ही होना चाहिए। The buyer shall reasonably opportunity of comparing the bulk, उसके पास उसको टाइम देना चाहिए कि वो किसी भी बैग को खोल के गंदम के चेक कर ले कि क्या ये वही क्वालिटी है। The good should be free from any defect, कोई नहीं होना चाहिए। Sale by a sample as well as by description. When the goods are sold by sample as well as there is a implied condition that the bulk, यार वो कहता है अगर दोनों चीजें हो, सैंपल भी हो और डिस्क्रिप्शन भी हो, तो दोनों उसके बिल्कुल मुताबिक होनी चाहिए, नहीं होंगी तो आपको डैमेजेस देने पड़ेंगे और बायर उसको इसको रिजेक्ट कर सकता है। Condition as to the fitness, when the buyer informed to the seller about the particular purpose for which the goods are required, there is implied condition goods should be reasonably। एक बंदे ने कहा कि मुझे फलां पर्पस के लिए चीजें चाहिए, the buyer should inform the seller about the purpose. Buyer seller को बताए मुझे इस मकसद के लिए चाहिए। Buyer should rely on the seller skills or the judgment, और उस पर उसको क्या रहना चाहिए, जजमेंट, ये रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी चाहिए बायर को, यानी उसको बता के तो छोड़ देना चाहिए कि वो अब कर लेगा। Seller's business must be sell the goods of that type, तो उसको क्या करना चाहिए कि जो बायर ने बताई है उसके मुताबिक चीज सप्लाई करनी चाहिए। Condition as merchantability, the term merchantable means that the goods should be fit for the ordinary purpose for which such goods are used. यानी the term merchantable means the goods should be fit for the ordinary purpose for which such goods are used. यानी जिस मकसद के लिए वो चीजें ले रहा है वो उस मकसद के लिए बिल्कुल फिट जो होनी चाहिए, फिट होनी चाहिए, फिट टू यूज होनी चाहिए। Goods must be bought by the description, ठीक है। The condition applies if the following requirement are satisfied, ठीक है। वो कहता है ये अगर चीजों को आपने उस तरह लेना है तो फिर क्या होनी चाहिए, ये कंडीशन आपको फुलफिल करनी पड़ेगी। Goods must be bought by description, description के मुताबिक लें, बायर जब भी खरीदे और डिस्क्रिप्शन को देखे। Good must be bought from the seller who deal in such goods, ये नहीं कि किसी एजेंट से लेके बैठ जाएं। Condition to the wholesomeness, wholesomeness mean beneficial for the health. The condition apply in the contract of the eatable goods, यानी जो चीजें होनी चाहिए वो क्या होनी चाहिए, होलसमनेस होनी चाहिए और वो हेल्दी होनी चाहिए, अदरवाइज सेलर जो है वो अकाउंटेबल होगा। Condition as to the title, if the implied condition, it is the implied condition that in a sale, seller has right to sell the good and in an agreement to sell he has right to sell the goods at the time when the ownership is passed. यानी वो कहता है कि ये implied condition है कि sale in a sale The seller has right to sell the good and in an agreement to sell he has right to sell the good at the time when the ownership is to pass। यानी वो कहता है कि टाइटल ये होता है कि जब सेलर के पास चीजें हैं ना तो वो फिर ऑनर है उन चीज का, और एग्रीमेंट टू सेल में ये होता है कि अभी सेल नहीं हुई लेकिन agreement, he will has right to sell the good at the time when the ownership is passed. If the seller's title proves to be defective, अगर the buyer can reject। वो कहता है अगर वो उसकी चीजें ही नहीं है, किसी और की चीजें हैं, तो वो उसको रिजेक्ट कर सकता है। अच्छा जी, नेक्स्ट हमारे पास है जी कंडीशंस बाय कस्टम्स। तो implied condition as fitness for a particular purpose may be annexed by the usage of trade। ये देखें ना, जो कस्टम्स वाले होते हैं ना, वो हम पे ये कंडीशन लगाते हैं कि चीजें जो होनी होती हैं फिट होनी चाहिए जिस पर्पस के लिए आपने कस्टमर को देनी है, ठीक है। एम्प्लॉयड वारंटीज क्या होती हैं? वारंटीज जब आपने देनी है तो उसमें आपने देखना है it is a implied warranty to buyer that he shall have the possession and enjoyment of the goods to whom without disturbance from the seller or any other person। ठीक हो गया। यानी पहले आप एग्जांपल पढ़ेंगे तो वो ऊपर वाला जल्दी। एम ने परचेज किया second hand typewriter from B से। M spent some money on its repair. The typewriter was found to be stolen and M has returned to the true owner. M could recover damages and price. वो कहता है quite implied warranty to the buyer that he shall have possession and enjoyment of the goods sold to him without any disturbance. वो कहता है चोरी की चीज नहीं बायर को बेचनी आप, सेलर ने क्या करना है, वो चीज बेचनी है जो उसकी अपनी है, ठीक है। और अगर वो चोरी की चीज बेच रहा है तो एम बी को पकड़ लेगा कि जनाब आपने मुझे चोरी की चीज बेची है। फ्री फ्रॉम इनकम्ब्रेंस, यानी A pledges car with the B and promise to give the possession next day. A sell car to X, B asks S about the pledge affair, X pays the amount of pledge to B, X has recovered the, यानी ए ने बी को चीज प्लेज की हुई थी और फिर उसने क्या कहा, ए ने चीज एक्स को बेच दी। तो यार क्यों बेची है भाई आपने? जिसकी चीज जिसको प्लेज करवाई हुई है, जिसको आपने लोन लिया हुआ है और उसी को दी हुई है, तो ये तो यार गलत बात है ना। Disclosure of the dangerous goods, अगर कोई चीज C purchase a tin of disinfection powder from the A knew that if tin not open with the special care it will be dangerous, तो उसको बताओ यार, उसके ऊपर लिखो कि यार इसमें ये प्रॉब्लम है, ठीक है। Caveat emptor mean let the buyer be aware, ठीक है। तो केवेट एम्प्टर का मतलब है कि बायर को पता लगने दें। According to the principle that the duty of the buyer to be careful while purchasing the good, the buyer must examine the goods thoroughly. जब भी लें चीजों को देखें, अच्छे से परखें और फिर चीज लें, ऐसे ना लें आप, ठीक है। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है जी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स। तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट।